Hello everyone, welcome back to S NEET. तो आज के वीडियो में अपन डिस्कस करेंगे नीट 2024 के अलावा CUET(UG) 2024 के REGISTRATION के बारे में। हाँ, मैं जानता हूं कि इस चैनल से जितने भी स्टूडेंट जुड़े हुए हैं वो सभी नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप ही तो हो जो इस एग्जाम को सबसे ज़्यादा क्रैक कर सकते हो। आपके लिए इस एग्जाम को क्रैक करना बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा। इस वीडियो के साथ जितने स्टूडेंट इस वीडियो को देखेंगे वो चाहते हैं कि उनका नीट का एग्जाम क्रैक हो। हम सब यही चाहते हैं कि उनका नीट क्रैक हो उससे पहले, लेकिन एज ए बैकअप के तौर पर मैंने आपको काफ़ी टाइम पहले भी वीडियोस बना के अपडेट किया था कि कुछ एग्जाम्स हैं जिनको आप देखकर अपने लिए एक बैकअप भी क्रिएट कर सकते हो। तो उसी के बारे में मैं आपको डिस्कस कर रहा हूं कि CUET 2024 के जितने भी यूनिवर्सिटीज़ हैं इंडिया के अंदर, टॉप यूनिवर्सिटीज़ या फिर किसी भी टाइप का यूनिवर्सिटीज़ आप लेके चलो, सब्जेक्ट वाइज उसके बेसिस के ऊपर आप एडमिशन ले सकते हो इंडिया में। बाकी फर्स्ट प्रायोरिटी तो आपकी नीट है ही, बट ये वीडियो बहुत से पेरेंट्स देखते हैं, बहुत से स्टूडेंट भी देखते हैं जिनको बैकअप ऑप्शन चाहिए या फिर नीट तो अपना फर्स्ट प्रायोरिटी है ही। तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे कि REGISTRATION स्टार्ट कब से हो रहे हैं, कब तक अप्लाई कर सकते हो, क्या इसकी फीस होने वाली है, क्या इसके रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, वो सब सभी बातें आपके साथ डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो अगर वीडियो देखना स्टार्ट कर दिया है तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब चैनल को जरूर कर देना ताकि आपको इस तरीके की अपडेट एग्जाम से रिलेटेड, क्योंकि नीट की आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपका जो सिलेबस है वो सेम यही है जो कि CUET के अंदर भी आता है, तो आप इजीली इसको क्रैक कर पाओगे। अब इसके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं पहले के वीडियोस में मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है, एक्सप्लेन किया हुआ है। आज के वीडियो में सिर्फ इसके REGISTRATION से रिलेटेड बात करेंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं, लाइक और सब्सक्राइब कर देना। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो स्टूडेंट नीट 2024 की एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो CUET 2024 का एग्जाम भी एज ए बैकअप के रूप में दे सकते हैं, जिसके लिए REGISTRATION स्टार्ट हो चुके हैं। तो जी हाँ, इसके REGISTRATION CUET 2024 के लिए यूजी के जितनी भी मेडिकल कॉलेजेस हैं, सॉरी जितने भी यूनिवर्सिटीज हैं, कॉलेजेस हैं, उनके लिए एडमिशन स्टार्ट हो जाएंगे इस एग्जाम के थ्रू आप देने के लिए। यानी कि एग्जाम अगर आप दोगे तो आपको किसी भी यूनिवर्सिटीज में अपना टॉप के स्कोर के अकॉर्डिंग या फिर आपके स्कोर के अकॉर्डिंग या फिर किसी भी बेसिस के ऊपर जिस सब्जेक्ट से आप एग्जाम दे रहे हो उसके बेसिस पर आपको एडमिशन मिल जाएगा। इसके लिए ऑफिशियल वेबसाइट के आप जब क्लिक करोगे तो ऑफिशियल वेबसाइट इसकी है W W W dot N T A dot A C dot in, यानी कि एन टी ए ही ये एग्जाम कंडक्ट करवाता है। तो वही सारी डिटेल्स आपके सामने इस चैनल के ऊपर देखने को मिल जाएगी इस वेबसाइट के ऊपर। अदरवाइज आप ये भी आप इस अपने कैप्चा में अंदर डाल सकते हो, अपने सर्च बॉक्स में डालोगे तो यहाँ पर ओपन हो जाएगी और यहाँ से आप अप्लाई भी कर सकते हो। अगर लिंक का लिंक दे दूंगा, उसका लिंक दे दूंगा ताकि आप वहां से डायरेक्ट REGISTRATION कर पाओ। बाकी मैंने आपको अपडेट दे दिया है कि ये वेबसाइट है जहां से आप इसको रजिस्टर कर सकते हो। अब बात करते हैं शेड्यूल की। अब एग्जाम का जो शेड्यूल है वो कुछ इस तरीके से होगा कि आपके REGISTRATION जो स्टार्ट है वो ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ फरवरी 2024 से स्टार्ट हो चुके हैं और twenty six of March 2024 तक चलने वाले हैं। तो पूरा एक महीने का टाइम आपको दिया गया है, 28 टू 29 डेज आपको यहाँ पर दिए गए हैं। तो आपको यहाँ पर जब इंफॉर्मेशन बुलेटिन में आपको दिखाऊंगा स्क्रीन के ऊपर तो कहीं ना कहीं पे आपको दिख जाएगा। तो उसमें एकदम क्लियरली लिखा हुआ है कि एक ही बार आपको ये चीज़ें करने का मौका दिया जाएगा, तो आप किसी तरीके की मिस्टेक मत करना। हालांकि करेक्शन विंडो, करेक्शन विंडो की पर्टिकुलर्स के अंदर आप करेक्शन विंडो भी कर सकते हो, यानी कि करेक्शन भी कर सकते हो, जो कि आपको दो दिन का टाइम दिया जाएगा, ट्वेंटी एट्थ और ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मार्च को दो दिन का टाइम आपको दिया जाएगा, जिसमें जरूरी नहीं है कि आपकी सारी ही डाउट, जो भी गलतियां हुई हैं वो ठीक हो जाए, कुछ ही ऐसी गलतियां होंगी जिनको आप ठीक कर पाओगे। तो करेक्शन के चक्कर में मत रहना, सबसे पहले अच्छे से फॉर्म को चेक कर लेना, फिल करने के बाद में तो सबमिट करने से पहले क्रॉस चेक कर लेना दो से तीन बार, जब तक आपको सेटिस्फेक्शन कंप्लीट नहीं हो जाता। तो अब देखो, बात करें एग्जाम सिटीज़ की, तो एग्जाम सिटीज़ की आपको अपडेट मिलेगी थर्टी अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी फोर तक, तो यहाँ पर आपको ऑटोमेटिकली मिल जाएगी। और अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखोगे तो हम आपको बता दें ही देंगे, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। तो सब्सक्राइब करके रख लेना चैनल को। बाकी बात करते हैं और एडमिट कार्ड रिलीज होंगे सेकंड वीक ऑफ मई के अंदर। तो जब, जब आपकी नीट का एग्जाम हो चुका होगा, जैसे कि फिफ्थ ऑफ मई को आपका नीट का एग्जाम है, तो उसके बाद इसके एडमिट कार्ड आएंगे। तो सबसे प्लस पॉइंट इस एग्जाम का ये है कि आप पूरा अपना फोकस अपनी प्रिपरेशन के ऊपर लगा के रख सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो जब नीट का एग्जाम हो जाएगा उसके बाद आपके सारे प्रोसेसेस जो CUET के हैं वो स्टार्ट होंगे। तो ये एक बेस्ट चीज़ है इसकी। एग्जाम आपका होगा देखो पंद्रह मई से लेकर थर्टी फर्स्ट मई दो हज़ार चौबीस के बीच में होगा। अब हो, अब आप सोच सकते हो कि ये कैसे हो सकता है, पॉसिबल होगा कि एग्जाम का कोई एक दिन नहीं है। तो यार ये सभी सब्जेक्ट के लिए होता है, आर्ट्स, कॉमर्स और साइंस वालों के लिए, सबके लिए होता है। तो जो जो सब्जेक्ट आप फिल करोगे उसके बेसिस के ऊपर आपकी एग्जाम होगी। तीन शिफ्ट में होगी, सुबह, दोपहर और शाम को। तो तीन शिफ्ट में कभी भी आपका नंबर हो सकता है, लेकिन फिफ्टींथ मई से लेकर थर्टी फर्स्ट मई ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के बीच में आपका एग्जाम कंडक्ट करवा दिया जाएगा। जैसे कि मैंने कहा कि इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो, हम आपको अपडेट कंटिन्यूसली इसके बारे में देते रहेंगे। तो आपको ये समझ आ गया होगा कि इतने टाइम क्यों दिया गया है टाइम एग्जाम का, उसके बेसिस पर। अब बात करते हैं कुछ और। अभी देखो बात करेंगे आंसर की आपकी कब आने वाली है। तो अब अभी आंसर की के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन रिजल्ट की बात करें तो थर्टी जून ट्वेंटी ट्वेंटी फोर को आपका रिजल्ट आ जाएगा, यानी कि नीट के रिजल्ट के बाद में ही इसका रिजल्ट आएगा। तो आंसर की कुछ ना कुछ इससे पहले ही आएगी, दस पंद्रह दिन पहले ही आंसर की आ जाएगी आपकी, या फिर पाँच दस दिन तो आप आराम से आप मान के चलो इतने दिन पहले तो आ ही जाएगी। तो ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी से लेकर ट्वेंटी फाइव तक आपकी आंसर की आ जाएगी। वैसे तो आपको एग्जाम जैसे ही आप दोगे आपको खुद को पता चल ही जाएगा। तो CUET UG twenty twenty four will be conducted in thirteen language. तो तेरह लैंग्वेज के अंदर होंगी, जिसमें हिंदी, इंग्लिश जो भी है, बाकी जितने भी लैंग्वेजेस हैं मैंने कंप्लीट नोट नहीं की, बट आर्टिकल में आपको दिख जाएगी ऊपर नोटिस जो एनटीए का है ऑफिशियल वो मैं लगा दूंगा, उसमें आपको ये सारी लैंग्वेजेस दिख जाएंगी। बाकी जो मैंने आपको ऑफिशियल वेबसाइट बताई वहां पर आपको दिखी जाएंगी। तो थर्टीन लैंग्वेज में टोटली एग्जाम होने वाला है। अब बात करते हैं रजिस्ट्रेशन की, जो कितने रजिस्ट्रेशन फीस आपकी लगने वाली है कैटेगरी। यहाँ पे आपकी RAGISTRATION फीस कुछ इस टाइप से होने वाली है। अगर जनरल कैटेगरी से हो यानी कि अनरिजर्व कैटेगरी से तो आपके थाउजेंड रुपीज़ लगने वाले हैं। ओबीसी कैटेगरी में हो तो नाइन हंड्रेड रुपीज़ आपके लगने वाले हैं एग्जाम फॉर्म की फीस। बाकी एस सी एस टी और पीडब्ल्यूडी के लिए एट हंड्रेड रुपीज़ की आपकी फीस लगने वाली है। तो ये सारा डिटेल मैंने आपको बता दिया CUET के बारे में, जो ज़्यादा मोटी मोटी इंपॉर्टेंट बातें थी मैंने आपको बता दिया। एग्जाम डेट मैंने बता दी, रिजल्ट कब आएगा, आंसर की कब आएगी, कैसे क्या करना है, कौन से सब्जेक्ट फिल करने हैं वो आप देख लेना। बाकी क्वेश्चंस वगैरह की बात करें तो मैं आर्टिकल जो आप स्क्रीन पर देख रहे हो तो इसके अंदर सारी चीज़ें डिटेल से लिखी हुई हैं, आप आराम से इसको पढ़ लेना। और मैंने आपको बता ही दिया है कि टोटल जो क्वेश्चन आते हैं वो 90 क्वेश्चन आपको मिलेंगे, जिसमें कि आपका जो सब्जेक्ट फिल करोगे उसमें 50 क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, जिसमें से 40 क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने होंगे। बाकी जीके के क्वेश्चन जो है जनरल नॉलेज के पूछे जाएंगे 60 क्वेश्चन, उसमें से आपको 50 अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। तो 90 मिनट्स सॉरी 90 क्वेश्चंस आपको मिलेंगे पेपर को सोल्व करने के लिए। पेपर सॉरी 90 क्वेश्चंस आपको सोल्व करने पड़ेंगे, जिसमें आपको मैंने बता दिया कि किस किस सब्जेक्ट से किस तरीके से पूछे जाएंगे। आप जो सब्जेक्ट सेलेक्ट करना चाहो उसके अकॉर्डिंग आप देख लेना जिस सब्जेक्ट में आपको एडमिशन लेना है। इसके अलावा आपको टाइमिंग दी जाएगी 45 मिनट्स की, और 45 मिनट्स की टाइमिंग अगर उन्हीं स्टूडेंट को दी जाएगी जिसके पास साइंस नहीं है, मैथमेटिक्स नहीं है, या फिर आपको आर्टिकल में ये सारे दिख जाएंगे कि जिस चीज़ के पास में ये वाले सब्जेक्ट वो फिल करेंगे तो उनको आप उनको एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा, यानी कि 15 मिनट्स उनको एक्स्ट्रा दी जाएगी, क्योंकि 60 मिनट्स का टाइम उनको दिया जाएगा। तो ये थी डिटेल्स की किस तरीके से आपका पेपर आएगा। बाकी जैसे जैसे एग्जाम नज़दीक आएगी हम आपको अपडेट करेंगे कंटिन्यूसली। इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखोगे तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन हम टाइम टू टाइम पे अवेलेबल करवाते रहेंगे और आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली नीट से रिलेटेड और आपकी CUET से रिलेटेड। बाकी जितने एग्जाम्स हमने आपको बताए थे कि नीट के अलावा हम जब भी RAGISTRATION स्टार्ट होंगे हम आपको जरूर अपडेट करेंगे। तो वही अपडेट्स मैंने जितने बताए थे सबके बारे में दे चुका हूँ। लास्ट का एग्जाम बचा था CUET, तो इसके बारे में भी इंफॉर्मेशन मैंने आपको शेयर कर दी है। स्क्रीन के ऊपर आपने सारा डायग्राम, डायग्राम सॉरी जो नोटिस थे एनटीए की तरफ से वो भी आप मैंने आपको चेक करवा दिया, सारे डिटेल से समझा दिया है। बाकी आपकी कोई डाउट है कमेंट करके जरूर पूछ लेना, हम आपको जरूर गाइड करेंगे। इसके अलावा इंस्टाग्राम आईडी गिवन है, वहाँ पर डायरेक्ट डीएम भी कर सकते हो। बाकी सब कुछ समझ में आ गया होगा। तो आई होप कि वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नए अपडेट नए वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत, बेस्ट ऑफ लक।